हाल ही में भारत किस देश को अपनी सुपरसोनिक मिसाइल सिस्टम ब्रह्मोस निर्यात करने की योजना बना रहा है? Recently India is planning to export its supersonic missile system BrahMos to which country? तो ये कर रहा है फिलीपींस के साथ, यानी कि ऑप्शन बी is right. हाल ही में भारत फिलीपींस को अपनी सुपरसोनिक मिसाइल सिस्टम ब्रह्मोस निर्यात करने की योजना बना रहा है। भारत इस मिसाइल सिस्टम का पहला सेट मार्च के अंत तक फिलीपींस को देगा। इस रक्षा अनुबंध का मूल्य 375 मिलियन अमेरिकी डॉलर है। यह अभी तक का सबसे बड़ा विदेशी राष्ट्र के साथ रक्षा अनुबंध है। अब जानते हैं ब्रह्मोस के बारे में। इसे विकसित किया भारत और रूस ने। इसका नाम दो नदियों के नाम पर पड़ा, भारत की ब्रह्मपुत्र और रूस की मोस्कवा के नाम पर ब्रह्मोस रखा गया। इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर है। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के कितने विशिष्ट उत्पादकों को जीआई टैग दिया गया? How many specific producers of Arunachal Pradesh have been given GI tag recently? तो ये दिया गया 12 उत्पादों को, यानी कि ऑप्शन ए is right. तो हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के 12 विशिष्ट उत्पादों को उत्पादकों को जीआई टैग दिया गया। इसमें 12 विशिष्ट उत्पाद निम्न निम्न हैं, जैसे चाय, धारदार अस्त्र, हस्तशिल्प, कला, हस्तनिर्मित कागज, अनाज आदि। यह सभी अरुणाचल प्रदेश के समुदायों की सामाजिक और सांस्कृतिक विरासत को दर्शाती है। अब जानते हैं जीआई टैग के बारे में। किसी उत्पाद की विशेष गुणवत्ता, विशिष्ट भौगोलिक उत्पत्ति और विशेष पहचान के आधार पर जीआई टैग दिया जाता है। इसकी मान्यता 10 वर्षों तक होती है और यह अधिनियम 15 सितंबर 2003 को लागू हुआ। पहला जीआई टैग 2004 में दार्जिलिंग की चाय को दिया गया। हाल ही में कौन सा स्टार्टअप साल 2024 का पहला भारतीय यूनिकॉर्न बना है? Which startup has recently become the first Indian unicorn of the year 2024? तो ये बना है कृत्रिम एआई, यानी कि ऑप्शन बी is right. हाल ही में कृत्रिम एआई स्टार्टअप साल 2024 का पहला भारतीय यूनिकॉर्न बना है, जो ओला के संस्थापक और चेयरमैन भाविश अग्रवाल द्वारा द्वारा बनाया गया है। यह भाविश अग्रवाल की तीसरी कंपनी है जो यूनिकॉर्न बनी है। शुरुआत में कंपनी ने दो एआई मॉडल कृत्रिम और कृत्रिम प्रो पेश किए। इसके कुछ फीचर्स हैं 22 भाषाओं की समझ, 10 भारतीय भाषाओं में लिखने की क्षमता, कविता और कहानी लेखन की क्षमता, सी प्लस प्लस और जावा समेत अन्य प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के कोड लिखने में सक्षम है। तो हाल ही में कृत्रिम एआई स्टार्टअप साल 2024 का पहला भारतीय यूनिकॉर्न बना। वर्ष 2024 के लिए ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? Which player has won the Australian Open women single title for the year 2024? तो ये जीता है आर्यना सबालेंका ने, यानी कि ऑप्शन ए is right. तो वर्ष 2024 के लिए ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला का खिताब आर्यना सबालेंका, जो कि बेलारूस की हैं, इन्होंने जीता है। हम सभी जानते हैं कि ये चार ग्रैंड स्लैम होते हैं।
पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विम्बलडन ओपन, फिर अमेरिकी ओपन। तो इस बार हुआ है ये पहला ऑस्ट्रेलियन ओपन जो कि आर्यना सबालेंका ने जीता है। अब जानते हैं आर्यना सबालेंका के बारे में। ये बेलारूस की हैं। इन्होंने चीन की किनवेन झेंग को हराया है। वर्तमान में आर्यना सबालेंका दुनिया की दूसरे नंबर की खिलाड़ी हैं। आर्यना सबालेंका का दूसरा ग्रैंड स्लैम खिताब है। और ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में जानते हैं, 1905 में शुरुआत हुई, यह हार्ड कोर्ट पर खेला। किन दो देशों के बीच डेजर्ट साइक्लोन सैन्य अभ्यास का आयोजन राजस्थान में किया जाएगा? Between which two countries will the desert cyclone military exercise be held in Rajasthan? तो ये की जाएगी भारत और सऊदी अरब के बीच, यानी कि option C is right option. तो भारत और सऊदी अरब के बीच डेजर्ट साइक्लोन सैन्य अभ्यास का आयोजन राजस्थान में किया जाएगा। इसका उद्देश्य दोनों से देशों की सेनाओं के मध्य में आपसी सहयोग स्थापित करना, भाईचारा स्थापित करना, मित्रता को सशक्त बनाना व धार्मिक सांस्कृतिक परंपराओं का आदान प्रदान करना है।